हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हमारे Stock Market का number one company as per the market capitalisation, जिसका नाम है RELIANCE INDUSTRIES। एंड आप सभी लोगों को पता है, दो दिन के बाद मतलब 30 जुलाई 2020 को RELIANCE INDUSTRY के हम लोगों को क्वार्टर वन के नंबर्स भी यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। तो उसी से पहले हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी तैयारी भी की जा सकती है, एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट भी आ सकता है, एक बहुत बड़ी खबर भी आ सकती है। तो उसी से रिलेटेड यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। एंड जो मैं हमेशा एक बात आप लोगों को बताता हूँ कि RELIANCE INDUSTRY, उनका जो Management होता है वो एक बहुत ही शातिर दिमाग वाला Management है। एंड इससे रिलेटेड भी कुछ बातें हैं जो कि मैंने आप लोगों को वीडियो बना के ही बता दी थी, वो मैं रिपीट कर दूंगा तो आप लोगों को वो याद भी आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, क्योंकि RELIANCE INDUSTRY से रिलेटेड बहुत बड़े-बड़े टारगेट भी यहाँ पे बताए जा रहे हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, SMKC चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लेना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को हर रोज़ यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। आप चाहो तो Stock Market Classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर, जहाँ पे हम लोग देख रहे हैं RELIANCE INDUSTRY का शेयर। एंड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि रिजल्ट दो दिन के बाद है एंड यहाँ पे कुछ बड़ा करने की भी तैयारी यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY ज़रूर कर सकता है। तो इसके पीछे के लॉजिक क्या है वो भी हम लोग देखेंगे। बट आप नॉर्मली यहाँ पे देख सकते हो RELIANCE INDUSTRY का शेयर यहाँ पे आ चुका है 2150 के ऊपर जा चुका है। आज के भी दिन अगर आप देखोगे तो 20 पॉइंट्स हम लोग को यहाँ पे जंप ही देखने को मिली, अप्रॉक्सीमेटली 1% की तेज़ी यहाँ पे देखने को मिली है। चार्ट पैटर्न की बात करें तो आपके सामने चार्ट पैटर्न भी ओपन कर दिया है। अभी हर पैमाने के ऊपर आप लोगों को ज़बरदस्त चार्ट पैटर्न देखने को मिलेगा। पाँच दिन पहले ये 1992 पे चल रहा था, अभी 2177 का हो चुका है। एंड इसीलिए मैं बोलता हूँ कि कंपनी अच्छी लगी ना तो कोई भी लेवल उस कंपनी के लिए खरीदारी के लिए बेस्ट लेवल होता है, कोई भी लेवल। बट आपको वो कंपनी अच्छी लगनी चाहिए, आपको लगना चाहिए कि वो कंपनी आगे जाके पाँच से दस साल में मुझे अच्छा रिटर्न देगी, तो ज़रूर आप किसी भी लेवल पे एंटर कर सकते हो। क्या पता आज दो हज़ार पे, कल बीस हज़ार पे हो जाए तो। एंड यही तो हुआ था बहुत सारे कंपनीज में, आइशर मोटर में, एमआरएफ ने यही तो हुआ था। लोगों को लगा था कि पाँच हज़ार पे महंगा है, फिर दस हज़ार पे लगा, पंद्रह पे लगा, आज वो स्टॉक साठ हज़ार का हो चुका है। सो यही याद रखना कि कंपनी अगर आपको अच्छी लगती है, बिजनेस मॉडल अच्छा लगता है, तो आप किसी भी लेवल पे एंटर कर सकते हो। कंडीशन है कि आपको लॉन्ग टर्म होल्ड करना पड़ेगा। एक महीने की बात करें तो सत्रह सौ रुपये के आसपास ये स्टॉक देखने को मिल रहा था। छः महीने की बात करें तो यहाँ पे पहले 1400 के आसपास था, जो कि गिरावट में हम लोगों को मस्त से हज़ार रुपये के नीचे मिला। हालांकि मैं चाहता था कि और ये नीचे जाए क्योंकि कंपनी अच्छी थी। मैंने आप लोगों को सीखा है कि एक्सटर्नल इश्यूज बुरा होगा तो सबके साथ बुरा हो रहा है, तो यहाँ पे माल खरीदने का मौका था और हम लोगों ने बहुत ही अच्छे अच्छे SHARES में माल खरीदा है। एंड वहाँ पे हम लोगों को जो रिटर्न्स मिल रहे हैं वो आपके सामने, मुझे ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं है। उसी के साथ साथ एक साल का भी परफॉर्मेंस दे सकते हो, लगभग बारह सौ के आसपास ही स्टॉक था। पाँच साल की बात करें तो बहुत ही शानदार।
मतलब पाँच साल पहले अगर आप देखोगे तो पाँच सौ रुपये का भी स्टॉक नहीं था, उससे भी नीचे हम लोग को देखने को मिल रहा था। एंड मैंने भी खरीदा था 2014 के ही करीब, क्योंकि आप सभी लोगों को मैंने बार बार बताया इलेक्शन, और सभी लोगों को पता था कि उस टाइम का इलेक्शन का विनर कौन हो सकता है, चांसेस वही थे एंड पॉलिटिकली वेल कनेक्टेड कौन से पर्सन थे, तो उसी का फ़ायदा मुझे यहाँ पे गजब का देखने को मिला है। कोई चार्ट पैटर्न नहीं, कुछ नहीं, एक कॉमन सेंस यहाँ पे अप्लाई किया, थोड़ा सा और फंडामेंटल एनालिसिस किया एंड आज गजब का रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड ये आगे भी ऐसे ही भाग सकता है। मैक्सिमम भी रिटर्न अगर आप लोग देखना चाहते हो तो देख सकते हो 2002 में 53 रुपीज़ पे हम लोग को ये स्टॉक देखने को मिल रहा था। सो दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे बड़ा भी कुछ हो सकता है, और ऐसा क्यों, तो शायद से आप लोगों की याददाश्त कम कमज़ोर हो सकती, तो मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहता हूँ कि RELIANCE के क्वार्टर फोर के नतीजे, यस, जो इसके पहले के नतीजे थे कैसे थे, एक्सेप्शनल आइटम आप सभी लोगों को पता है, एक्सेप्शनल आइटम का एडजस्टमेंट किया गया था। बहुत सारे लोगों ने आपको डराया था कि शेयर गिरेगा, ये होगा, बट फिर भी इनका जो Management है वो बहुत ही शातिर दिमाग वाला है। मतलब उन्होंने क्वार्टर फोर के नंबर्स तो लाए, बट उसी के साथ साथ राइट इशू भी लाया। आप सभी लोग भूल चुके होंगे, इसलिए याद दिलाना चाहता हूँ, राइट इशू, और वो भी कितना था, 53,000 करोड़ से भी ज़्यादा, मतलब इतना बड़ा राइट इशू था। तो रिजल्ट हो गए साइड में एंड सभी लोगों के फोकस था यहाँ पे राइट इशू। एंड उसके बाद जियो का तो तड़का लगा ही डाला, जो कि हम लोगों ने देख लिया कि 12 से 15 इन्वेस्टर लगातार यहाँ पे आ रहे एंड यहाँ पे अच्छा खासा हम लोग को शेयर में जंप भी देखने को मिला है। सिमिलर वे क्वार्टर वन में भी हम लोग को ऐसा देखने को मिल सकता है, यही मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर सकूँगा, क्योंकि क्वार्टर वन के भी अगर हम लोग रिजल्ट की बात करें तो देखिए RELIANCE INDUSTRY वो कंपनी चलाते हैं, उनको पता होंगे कि उनके रिजल्ट क्या होते हैं। तो ऑलरेडी अगर रिजल्ट अगर यहाँ पे ख़राब रहेंगे या फिर डाउन वाले रहेंगे, एंड अगर डाउन की बात करें तो जियो का रिजल्ट ख़राब नहीं रहेगा, रिटेल का भी रिजल्ट इतना ख़राब नहीं रहेगा, ख़राब हो सकेगा तो उनका वो ऑयल पेट्रोकेमिकल से रिलेटेड, रिफाइनरी से रिलेटेड जो बिजनेस है वहीं पे उन लोगों को फटका लग सकता है। बट वापस यहाँ पे RELIANCE INDUSTRY काउंटर गेम खेल सकता है। मतलब यहाँ पे ये बुरी खबर ज़रूर हो सकती है कि चलो इनके रिजल्ट वापस डाउन हो गए क्वार्टर वन के, बट उसी के साथ साथ वो यहाँ पे कुछ अच्छी खबर भी आप लोगों को सुना देंगे, जिसके बदौलत वापस हम लोगों को SHARE PRICE में जंप देखने को मिल जाएगी। अभी फिलहाल अच्छी खबर कौन सी है तो आप लोगों को बताना चाहूँगा RELIANCE INDUSTRY से रिलेटेड। जैसे कि आप लोग देख सकते हो RELIANCE INDUSTRY एंड अमेजॉन, उससे रिलेटेड बातचीत यहाँ पे चल रही थी। लगभग अमेजॉन 10% के आसपास स्टेक यहाँ पे खरीद सकता है, आप लोग देख सकते हैं माइट लिखा है, शायद से उन्होंने खरीद भी लिया होगा। तो यही RELIANCE INDUSTRY के Management की खासियत है कि उनको पता है कि वो अच्छे न्यूज़ का इस्तेमाल भी कब करना चाहिए। राइट इशू वो कभी भी ला सकते थे, बट उन्होंने प्रॉपरली उसी टाइम पे लाया, जो कि मैंने पूरा एक वीडियो आप लोगों को वहाँ पे बता दिया था। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो ये वीडियो आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने पूरा वीडियो बना के आप लोगों को बताया था कि RELIANCE खेल गया बहुत बड़ा गेम, शातिर दिमाग वाला Management, कैसे उन्होंने वो सब प्लान यहाँ पे ड्राफ्ट किया था, जहाँ पे सब लोगों को लग रहा था कि राइट इशू को बढ़ाने के लिए जियो की डील की जा रही थी। एक्चुअल में जियो की डील ऑलरेडी हो चुकी होगी, बट उसी के साथ साथ उन्होंने 53,000 करोड़ भी जुटा लिए राइट इशू से। सो ये वीडियो ज़रूर देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो। लिंक आप लोगों को चाहे तो ऊपर आई बटन पे मैं दे दूंगा।
सो दोस्तों सेम वे जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि क्वार्टर फोर के रिजल्ट के साथ साथ राइट इशू का तड़का यहाँ पे लगाया गया था, वैसे ही क्वार्टर वन में भी अगर हम लोग बात करें, अगर रिजल्ट में कुछ 19-20 रहेगा, क्योंकि ओवरबॉट बहुत हो चुका है RELIANCE INDUSTRY का शेयर, कोई डाउट नहीं है, उनको सिर्फ एक नेगेटिव रीजन चाहिए, बहुत ज़बरदस्त गिरेगा, वो कितना भी गिरने दो, 300-400 पॉइंट भी गिर गया हम लोगों को फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ही लोअर लेवल से खरीदा है। इसलिए मैं कहता हूँ कि लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर को अब समझ में आएगा कि क्यों वो नीचे लेवल पे खरीद के बैठ जाते हैं ना। अभी वो शेयर कितना है, 2100 के आसपास चल रहा है, कल अगर वो 500 पॉइंट भी गिर गया, फॉर एन एग्जाम्पल 1600 तक भी आ गया, तो भी हम लोगों को ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि फिर भी हम लोग प्रॉफिटेबल रहेंगे। तो हम लोगों के पास बहुत ज़्यादा टाइम होता है समझने के लिए, निकलने के लिए कि हम लोगों ने वाकई में निकलना चाहिए या फिर रहना चाहिए। तो ये फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का। एनीवेज हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू कर लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि क्वार्टर वन के रिजल्ट के साथ साथ यहाँ पे इस वक्त जो हम लोग बोलते हैं ना कि क्या तड़का लग सकता है, वो हम लोग को देखना है। यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ है, एक है शायद से RELIANCE की अमेजोन के साथ डील हो चुकी होंगी तो वो अनाउंस कर दे, तो रिजल्ट रह जाएगा साइड और इसमें ही हम लोग को तेज़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि अमेजोन कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं, दुनिया की अगर सबसे रिचेस्ट पर्सन की कंपनी है। सो डेफिनेटली ये बहुत ही ज़बरदस्त हम लोगों को ये रैली आप लोगों को मतलब बहुत ही लंबी जाती हुई देखने को मिल सकती है। एंड अगर सेकंड कोई न्यूज़ है तो आप सभी लोगों को पता है RELIANCE यहाँ पे जो फ्यूचर ग्रुप है रिटेल से रिलेटेड, बिग बाजार आप लोगों को पता है, तो फाइनल स्टेज में यहाँ पे वो बातचीत कर रहे हैं, मतलब निगोसिएशन चल रही होगी प्राइस के ऊपर, अमाउंट के ऊपर। तो ये भी अनाउंसमेंट हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकता है। एंड वो अनाउंसमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमेशा RELIANCE INDUSTRY ही नहीं, ऐसे बहुत सारी कंपनीज, अगर आपको लगता है कि यही अगर ये करते, इन्फोसिस के Management ने भी एक बार ऐसे ही किया था कि उनके नंबर्स अच्छे नहीं थे, बट उन्होंने बहुत ज़बरदस्त डिविडेंड दिया था, जिसके बदौलत वहाँ पे बहुत सारे लोगों ने बाइंग भी की थी। तो ये हमेशा होता रहता है, ये आप सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूँ। एंड इसीलिए मैंने कहा कि RELIANCE INDUSTRY के जब कुछ भी इवेंट होता है, एजीएम में आप लोगों ने देख लिया, बड़े-बड़े धमाके हम लोगों को देखने को मिले। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे क्वार्टर वन के रिजल्ट भी यहाँ पे कुछ ना कुछ हम लोग को अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल भी सकता है। कुछ आर्टिकल्स की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बात बताई जा रही है कि RELIANCE INDUSTRY शायद से फ्यूचर ग्रुप को जो उनका रिटेल बिजनेस है लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ में यहाँ पे खरीद सकता है। सो जैसे मैंने कहा कि ये डील ऑलरेडी भी हो चुकी होंगी, तो इसका इस्तेमाल कैसे करने का वो उनके Management को अच्छा पता है, क्योंकि कोई नेगेटिव न्यूज़ रहेगी उसके खिलाफ कर देंगे तो नेगेटिव न्यूज़ भी कैसे हो जाती है, नीचे दब जाती है एंड वापस हम लोगों को ऐसे SHARES में तेज़ी देखने को भी मिल जाती है। तो ये सबसे बड़ी खासियत बात है। एंड शायद से आप लोग देख सकते हैं अमेजोन से रिलेटेड या फिर फ्यूचर ग्रुप से रिलेटेड कुछ ना कुछ अनाउंसमेंट हम लोग को क्वार्टर वन के जो रिजल्ट रहेंगे उसी के साथ देखने को मिल जाएंगे, या फिर कोई और एक बड़ा कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ रहेगा जिसके बदौलत हम लोग उसी के ऊपर चर्चा करेंगे, ये हम लोग देख सकते हैं। एंड ये इससे पहले भी बहुत बार हो चुका है, जो कि एक ज़बरदस्त हम लोग को परफॉर्मेंस के लिए देखने को मिल जाता है।
सो रिजल्ट से पहले कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पे एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे देख लेते हैं। RELIANCE INDUSTRY जिस सेक्टर में काम करती है उसका पी थर्टी वन है, अभी इस कंपनी का पी फोर्टी फोर है, तो क्या हम लोग इसको इग्नोर करेंगे? आप सभी लोगों को पता है, मैंने बताया कि सिर्फ पी आई होने से, पी रेशियो ज़्यादा रहने से इसका, इसका अर्थ ये नहीं होता कि कंपनी को आप इग्नोर कर दो। अगर हम लोग बात करें फिफ्टी टू वीक हाई की, ट्वेंटी सेवेंथ जुलाई, देखो आज का ही दिन हम लोगों को, मतलब कल का आज का ही दिन, मतलब हाल ही के पीरियड में ही कंपनी ने फिफ्टी टू वीक हाई वापस अचीव किया। लो में बहुत ही ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी मिली थी, तीन डिजिट में स्टॉक आ चुका था एट सिक्सटी सिक्स। मैं खुद चाहता था ये और नीचे जाए तो हम लोगों को और ज़बरदस्त मौका मिल सकता था। कोई बात नहीं, जितना हो सके हम लोगों ने कोशिश की। उसके बाद 26 टू 27% की डिलीवरीज हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। कंपनी इन्फॉर्मेशन में बाकी सारी चीज़ें आप सभी लोगों को बताया। हाल ही की अगर हम लोग बात करें तो कंपनी ने साढ़े छः रुपये का डिविडेंड भी दिया था, उसी के साथ साथ राइट इशू भी इससे पहले हुआ था, आप सभी लोगों को पता है। अगर हम लोग पुरानी बात करें 2017 की, तो कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस भी दिया था, जिसकी वजह से मेरे पास जो शेयर थे 2014 के वो डबल भी हो चुके थे। प्रमोटर की बात करें तो वो भी आप लोग देख सकते हैं, प्रमोटर ने अपनी हिस्सेदारी यहाँ पे वापस थोड़ी सी बढ़ा दी है, 50.29, अभी 50.37 हो चुकी है। सो डेफिनेटली प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी क्यों बढ़ा रहे हैं? कंपनी खराब है इसीलिए कुछ ना कुछ अच्छी बातें रहेगी। एंड दुनिया भर की कंपनियां RELIANCE INDUSTRY के साथ यहाँ पे जुड़ रही है, जैसे कि मैं बात करूँ अमेजॉन, उसी के साथ साथ सेकेंड गूगल, थर्ड फेसबुक, बहुत सारी कंपनियां एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स है, वही यहाँ पे इनके साथ अटैच हो रही है। सो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये तो अभी तक जस्ट शुरुआत हुई है, आगे आने वाले पाँच से दस साल में ये कंपनी और भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकेगी। हालांकि ये डिपेंड करता है आप कितना ट्रस्ट करते हो, क्योंकि Stock Market है, Stock Market में कभी भी कुछ भी हो भी सकता है। जितने भी SHARES है प्रमोटर के पास कोई भी शेयर यहाँ पे गिरवी नहीं है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। कंपनी के ऊपर एक कर्जा वाले बोझ था, वो भी अभी हट चुका है, क्योंकि कंपनी अभी नेट डेट फ्री यहाँ पे बन चुकी है। सो, सारे पैरामीटर्स हम लोगों ने देख लिए। सिर्फ कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर है एंड वो है सऊदी अरामको की डील। यस, सऊदी अरामको की डील एंड ये सस्पेंशन कब तक यहाँ पे स्ट्रेच होते रहेगा वही हम लोग को देखना है। एंड शायद से जिस टाइप का परफॉर्मेंस अभी चल रहा है, शायद से ये डील कैंसिल होने के भी चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। तो यही सारी चीज़ें हम लोगों को देखनी है। एंड सबसे खास बात, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि RELIANCE INDUSTRY के जो क्यू वन के नतीजे आएंगे, उसी के साथ साथ जो प्लस में और क्या रहेगा, दो चीज़ें, क्या अमेजन के साथ डील होती है या फिर फ्यूचर ग्रुप को वो एक्वायर करते हैं, इससे रिलेटेड कोई भी बड़े न्यूज़ सामने आ जाती है तो डेफिनेटली वापस हम लोग को यहाँ पे जंप होते हुए RELIANCE INDUSTRY में देखने को मिल सकती है। सो उसी के ऊपर हम लोगों को यहाँ पे फोकस रखना है। बहुत सारे लोगों ने इसका टारगेट बताया कि अगर आप बहुत लंबी अवधि तक रुकते हो तो शायद से पाँच हज़ार तक भी जा सकता है। ये इतना मुझे वैलिड नहीं लगता है, क्योंकि हम लोग हमेशा छोटा-छोटा स्टेप देखना चाहिए। गोल्डमैन सैक्स की बात सुने तो उन्होंने two thousand three hundred and plus के टारगेट यहाँ पे ऑलरेडी दे चुके हैं। पर उसी के साथ साथ अगर हम लोग सी एल एस ए की बात करें, एडलवाइज की बात करें, तो उन्होंने RELIANCE INDUSTRY को यहाँ पे डाउनग्रेड भी कर दिया है। सो अच्छी चीज़ है वो भी दिखा दी, जो बुरी चीज़ है वो भी मैंने यहाँ पे आप लोगों को दिखा दी है।
सो, वीडियो को क्लोज करने से पहले यही कहना चाहूँगा कि RELIANCE क्वार्टर वन के रिजल्ट अभी हम लोगों को देखने चांसेस यही रहेंगे कि उनका ऑयल बिजनेस बहुत ज़्यादा डैमेज हो सकता है एंड वही प्रेशर यहाँ पे क्रिएट कर सकता है। बट यहाँ पे बाकी के जो दो न्यूज़ है अगर वो अनाउंस हो जाते हैं या फिर कोई और एक सरप्राइजिंग वाली चीज़ भी आ जाती है, सो डेफिनेटली वापस हम लोग को यार रैली देखने को मिल सकती है। सो, जो लोग अभी फ्रेश बाइंग करना चाहते हैं उनके लिए भी ज़रूर कहूँगा, बट ऑलरेडी जिनके पास है तो मैं तो हमेशा आप लोगों को पता है मैं होल्ड करना पसंद करता हूँ क्योंकि मेरे टारगेट्स बड़े। अगर आपके टारगेट्स अगर आपके अचीव हो चुके हैं सो डेफिनेटली आप लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हो, उसमें कोई शर्म की बात नहीं है। मैं बहुत इसको और लंबा देखता हूँ कि ये और लंबा खेल सकता है एंड वैसे भी हम लोग सिक्योर्ड हो चुके हैं। जो मैं आप लोगों को बोलता हूँ ना, सबसे खास बात, फॉर एन एग्जाम्पल जिसने इसको हज़ार पे भी बीच में खरीदा होगा आज वो कितना सिक्योर्ड है। मतलब कल ये स्टॉक इक्कीस सौ पे चल रहा है, फॉर एन एग्जाम्पल वो गिर के पंद्रह सौ तक भी आ गया, फिर भी वो यहाँ पे निकल सकता है एंड फिर भी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर शेयर यहाँ पे उसको मुनाफा हो सकता है। ये फ़ायदा होता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का, जो वॉरेन बफे जी ने भी कहा था कि ये इस पोजीशन में आने के लिए आप लोगों को अच्छा खासा शेयर यहाँ पे दबा के बैठना होता है, वरना बहुत सारे लोग अच्छे खासे शेयर में तो एंट्री तो कर लेते हैं बट वहाँ पे पेशेंस नहीं दिखाते हैं। सो जिनके पास है ज़रूर होल्ड करना चाहिए। एवरेज करने के लिए ऑब्वियसली अभी थोड़ा तो नीचे आना चाहिए क्योंकि ओवरबॉट जोन कुछ ज़्यादा ही हो चुका है। एंड अगर मैं बात करूँ अभी फ्रेश बाइंग के लिए तो ऑब्वियसली बहुत बड़ा इवेंट आने वाला है तीस तारीख को। सो देख लेते रिजल्ट कैसे है, यहाँ पे शायद से आप लोगों को कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए। एंड जैसे मैं एक बात हमेशा बताता हूँ वो कभी चेंज नहीं होगी कि अगर आप मन बनाना चाहते हो कि अगर आपको कंपनी अच्छी लगती है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो कंपनी अगर आपको अच्छी लगती है, मैं आपको पूछता हूँ पाँच साल में ये कंपनी यहाँ से कहाँ होगी। सो अगर आप लोग कहते हो फॉर एन एग्जाम्पल के लिए कि दस हज़ार बोनस स्प्लिट कुछ नहीं दिया तो दस हज़ार हो सकती है, तो आप इस लेवल पे भी कभी भी खरीद सकते हो। बट याद रखना चाहिए कि आप लोगों ने खुद कहा है कि मैं पाँच साल होल्ड करूंगा, ये बात जिसको समझी वही Stock Market में अच्छा खासा कमा सकता है, वरना बहुत सारे लोग इंतजार ही करते रहते हैं कि स्टॉक कब नीचे आएगा कब नीचे आएगा। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रहनी चाहिए। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना। सो देख लेते हैं RELIANCE INDUSTRY की जो रिजल्ट है उसके साथ साथ हम लोग को क्या क्या बड़ा धमाका यहाँ पे देखने को मिल सकता है। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in next video. तब तक के लिए बाय बाय।